जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 26 मार्च 2022 शनिवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान शनिदेव की कृपा से आज 12 में से 5 राशि वालों को कार्य क्षेत्र में विशेष सफलता के योग हैं। इन 5 राशि वालों में आज है मिथुन, कर्क, तुला, धनु और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज चैत्र मास कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि है, शनिवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र से होगी और धनु राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल छह बज के अट्ठारह मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम छह बज के पैंतीस मिनट पर होगा। आज राहु काल प्रातःकाल नौ बज के तेईस मिनट से आरंभ होकर के प्रातःकाल दस बज के पचपन मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा पूर्व दिशा में। तो आज के दिन आप पूर्व दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। पूर्व दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो आज उड़द खा करके या अपने इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दोपहर बारह बज के दो मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के इक्यावन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। तो इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मेष राशि वाले आज उत्साह से भरपूर रहेंगे। भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। कामकाज में जोश आपको देखने को मिलेगा। विद्यार्थी वर्ग को प्रतियोगिता के क्षेत्र में अच्छी सफलता मिलेगी। तरक्की पाने के लिए आप जी तोड़ मेहनत भी आज करेंगे। पूरा दिन प्रसन्नतापूर्वक व्यतीत करेंगे। अपने मित्र या परिचित से आज आपकी मुलाकात होगी, जिसके कारण आपके चेहरे पर खुशी झलकेगी। तो आज आपको भाग्य का साथ 80% प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में काले कपड़े में उड़द रख करके दान करें। शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वृषभ राशि वालों का भाग्य आज साथ दे रहा है। मांगलिक कार्य में सहभागी होंगे। आपकी वाणी मधुर रहेगी, जिसके कारण दूसरों को अपनी ओर आकर्षित कर पाएंगे। आप अपनी चतुराई एवं बुद्धि से अपने कार्य को सफल बना पाएंगे। शैक्षणिक मोर्चे पर लगातार प्रयास की वजह से कुछ खास व्यक्तियों का मार्गदर्शन आपको मिल सकता है। कार्य क्षेत्र में आशातीत सफलता आपको अवश्य मिलेगी। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका सफेद रंग है। सफेद रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में सरसों के तेल का दान करें। शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मिथुन राशि वालों का आज का दिन बहुत अच्छा व्यतीत नहीं हो पाएगा। संघर्षपूर्ण स्थिति का सामना भी आज आपको करना पड़ सकता है। ऐसे समय में आपको परिवार का साथ अवश्य मिलेगा, इसलिए हिम्मत आपको नहीं हारना चाहिए। आने वाली कठिन परिस्थिति का डट करके सामना अवश्य करें। मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा और आज क्रोध को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें, फिर दिन आपका बेहतर होगा। आज सेहत आपकी सामान्य रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में पीले फल का दान करें। शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कर्क। कर्क राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कर्क राशि वालों का कामकाज में प्रदर्शन बढ़िया रहने वाला है। आपके अंदर बोलने की जो कला है आपको किसी भी क्षेत्र में कामयाबी के शिखर पर पहुंचाने में मददगार सिद्ध होगी। धन का निवेश करने के लिए आज का दिन उत्तम है। पॉलिसी, शेयर मार्केटिंग में आप इन्वेस्ट आदि कर सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग परीक्षा में अच्छा प्रदर्शन करेंगे, परंतु मन में डर भी बना रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा।
आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के बाद भगवान शनि देवता को सरसों के तेल से स्नान करावें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। सिंह राशि वालों के लिए आज के दिन की शुरुआत अच्छी होने वाली है। कामकाज हो या पारिवारिक सुख के लिए आज का दिन बेहतर रहेगा। आज भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलने वाला है। मांगलिक कार्य में सहभागी होने का सौभाग्य भी मिल सकता है, जिसके कारण अपने रिश्तेदारों और मित्रों से मिलने का अवसर भी मिल सकता है। नौकरी में पदोन्नति की संभावना रहेगी तथा कार्य क्षेत्र में लाभ की स्थिति बेहतर रहेगी। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में उड़द का दान करें। यथाशक्ति शनि स्तोत्र या शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कन्या राशि वालों का आज का दिन यादगार रहेगा। आप मीठी वाणी की सहायता से तथा अपनी चतुराई से कार्य में सफलता हासिल कर पाएंगे। दिन की शुरुआत बेहतर हो, बेहतर होने वाली है और माता पिता का स्नेह व आशीर्वाद मिलेगा। संतान सुख बेहतर होगा। प्रमोशन या उससे संबंधित बातचीत आज होगी। संतान के द्वारा सराहनीय काम आज होंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में अनाज का दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज कामकाज में आपको सफलता मिलने वाली है। किसी नवीन नवीन व्यवसाय को शुरू करने का विचार मन में हो सकता है या उसे वास्तविक रूप आज दे सकते हैं। आज भाग्य का साथ भी आपको मिलेगा। आज कामकाज में अपना पूर्ण सहयोग आप दे पाएंगे। आज मौसम की मार झेलने को मिलेगी। आज का दिन कामकाज के क्षेत्र में लाभदायक सिद्ध होगा। आपका सभी के साथ मधुर व्यवहार बना रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है।
बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में काली ध्वजा का दान करें, पंचमेवा का भोग अर्पित करके शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। वृश्चिक राशि वाले आज पूरा दिन तरोताजा रहेंगे। नौकरी में सफलता आपको मिलेगी, व्यापार में धन लाभ होगा, पारिवारिक कलह खत्म होगा। आज का दिन आपके लिए बेहद अच्छा रहेगा। आप जो भी कार्य करेंगे उसमें ईश्वरीय मदद आपको अवश्य मिलेगी। आप किसी ऐसे कार्य को अंजाम दे सकते हैं जिससे आपके परिवार का नाम रोशन हो सकता है। आपको अपनी मेहनत और अथक प्रयास का फल अवश्य प्राप्त होगा। आज आपको भाग्य का साथ छिहत्तर प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में फल का दान करें। यथाशक्ति शनि देवता के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। धनु राशि वालों का आज मन प्रसन्न व संतुष्ट रहेगा। परिवार के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। यात्रा आदि का लाभ भी आपको मिलेगा। कामकाज में अच्छा मुनाफा आपको मिलेगा। आज के आज के दिन चुस्ती फुर्ती के साथ आप अपने प्रत्येक कार्य को बहुत ही आसानी से पूरा कर लेंगे। आज वाद विवादों से बचकर रहना आपके लिए बेहतर होगा। माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में अनाज का दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मकर राशि वाले कामकाज में अपना बेस्ट प्रदर्शन कर पाएंगे। उसी के फलस्वरूप अच्छा लाभ आपको होगा। साहस और आत्मविश्वास में बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। आपकी मनोरंजन के साधनों की तरफ रुचि ज्यादा रहेगी। घर बाहर भी प्रसन्नता रहेगी। आज आपको जीवन साथी और संतान की तरफ से सुखद समाचार प्राप्त हो सकते हैं और आज आप अपने परिवार में होने वाले मांगलिक कार्य का आनंद ले पाएंगे। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनि देवता के मंदिर में फल का दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें।
ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन में उतार चढ़ाव भरा दिन रहेगा। आज आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुखमय बनाने में मदद मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपके कार्य की सराहना होगी। आज के दिन आपका भाग्य बेहतर रहेगा। निजी संबंधों में संवेदनशीलता देखने को मिलेगी, इसलिए आज आप सोच समझ करके बोलें। आपका अपने मित्र एवं परिचितों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। आज आपको भाग्य का साथ बयासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव के मंदिर में काले कपड़े में काले उड़द रख करके दान करें। यथाशक्ति शनिदेव के नाम मंत्रों का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। मीन राशि वालों का पारिवारिक जीवन उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुखमय बनाने में, में मदद मिलेगी। कार्य क्षेत्र में आपके कार्य की सराहना होगी। पेट संबंधी समस्याएं आपको हो सकती है। खान पान पर ध्यान दें। गैस संबंधी विकार आपको अधिक हो सकते हैं। आपका अपने मित्र एवं परिचितों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। आज आपको भाग्य का साथ चौरासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान शनिदेव की यथाशक्ति पूजा करें। पंचमेवा का भोग अर्पित करके ओम शम शनिश्चराय नमः इस महामंत्र का यथाशक्ति जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।